सभी को मेरा नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Parveen Dhundwa में। फिर हाजिर है एक और बड़ी अपडेट के साथ। अपडेट जुड़ी है साथियों हरियाणा में कच्चे कर्मचारियों को लेकर। आप सभी को पता है हरियाणा सरकार द्वारा विधानसभा चुनाव से पहले एक ऑर्डिनेंस लाया गया था कच्चे कर्मचारियों को जॉब सिक्योरिटी के लिए, जिसमें बहुत सारे कच्चे कर्मचारी थे। जैसे 1.20 लाख कच्चे कर्मचारियों की बात की जा रही थी, उनमें बहुत सारे ऐसे कर्मचारी बाकी रह गए थे जिन्हें नहीं इन्वॉल्व किया गया था। क्योंकि साथियों बहुत सारी कंडीशनें होती है, बहुत सारे रूल रेगुलेशन सरकार को ध्यान में रखने होते हैं, तो उन्हीं को ध्यान में रखते हुए सरकार ने केवल 1.20 लाख कच्चे कर्मचारियों को ऑर्डिनेंस जो लेके आया गया था उसमें शामिल किया गया था। और वो ऑर्डिनेंस अब विधानसभा में यानी कल को 13 नवंबर को पास होने वाला है। नई बात है साथियों की सरकार अब जल्द ही ऑर्डिनेंस 2 लेके आने वाली है। जिन कच्चे कर्मचारियों को ऑर्डिनेंस 1 में शामिल नहीं किया गया था, जैसे कि पचास हज़ार की सैलरी से ज़्यादा के जो कर्मचारी है जिनकी सैलरी हो गई है उनको इसमें शामिल नहीं किया गया था। उसके अलावा बहुत सारी फैकल्टी ऐसी थी जिनको शामिल नहीं किया गया था। और पाँच साल का जो क्राइटेरिया है सरकार द्वारा निर्धारित किया गया था, यानी पंद्रह अगस्त को जिन कच्चे कर्मचारियों को पाँच साल हो गए हैं उन्हीं को इसमें शामिल किया गया था। तो अब अमेंडमेंट की जा रही है सरकार द्वारा, क्या अब पाँच साल वाले कच्चे कर्मचारियों जिनकी समय सीमा कम है उनको भी शामिल किया जाएगा या केवल पचास हज़ार से ज़्यादा सैलरी वाले कच्चे कर्मचारियों को इसमें ऐड की जा, किया जा रहा है। तो पूरी डिटेल से जानकारी चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। तो अब जैसा कि स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, विश्वविद्यालय के अनुबंधित सहायक प्रोफेसरों को समावित करने का मुख्यमंत्री ने दिया आश्वासन। तो आप सभी को बता दें कि हरियाणा में जो विश्वविद्यालय हैं उनमें अनुबंधित सहायक प्रोफेसर हैं उनको समावित समावेशित करने के लिए मुख्यमंत्री ने आश्वासन दिया। ये प्रतिनिधिमंडल मिला है मुख्यमंत्री जी से। विश्वविद्यालयों में अनुबंध पर कार्यरत करीब 1500 सहायक प्रोफेसरों ने सरकार को उनका चुनावी वादा याद दिलाया है। यह सहायक प्रोफेसर वे हैं जिनका वेतन पचास हज़ार रुपये से मामूली ज़्यादा है और जिस कारण से वे अनुबंधित कर्मचारियों की सेवाओं को सुरक्षित करने के कानूनी दायरे में नहीं आ रहे। Haryana universities contractual teacher association यानी हुकटा के प्रतिनिधिमंडल ने सोमवार को चंडीगढ़ मुख्यमंत्री आवास पर मुलाकात कर ज्ञापन सौंपा। अपील की कि राज्य की सभी सरकारी यूनिवर्सिटीज के लगभग 1500 अनुबंधित असिस्टेंट प्रोफेसरों को नियमित होने तक सेवा सुरक्षा इसी विधानसभा सत्र में पचास हज़ार से ज़्यादा वेतन वाले अनुबंधित कर्मचारियों के ऑर्डिनेंस टू में समावेशित कर सेवा सुरक्षा प्रदान करे। मुख्यमंत्री ने कहा कि हम पचास हज़ार से ज़्यादा वेतन वाले अनुबंध कर्मचारियों के लिए सेवा सुरक्षा अध्यादेश टू ला रहे हैं। इसके लिए उच्च अधिकारियों की ड्यूटी लगाई हुई है। मुख्यमंत्री ने कहा कि जो हमने वादा किया था वो हर हाल में पूरा करेंगे। हम सभी श्रेणियों का जिनका वेतन पचास हज़ार से ज़्यादा वेतनमान है, उनका रोज़गार सुरक्षित करेंगे। प्रदेश अध्यक्ष विजय मलिक ने बताया कि सरकार सेवा सुरक्षा ऑर्डिनेंस टू लाकर सत्र में सेवा सुरक्षा प्रदान करे ताकि सभी कच्चे कर्मचारियों को एक साथ सेवा सुरक्षा मिले, जिससे सबके घरों में खुशियाँ का खुशियों का हाल बना रहे। इस अवसर पर रमेश, मंजीत, अनुज आदि उपस्थित रहे। तो साथियों, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, बिल्कुल फोटो में दिखाया गया कि मुख्यमंत्री साहब से मिलते हुए हुक्टा के जो कर्मचारी हैं, जिनका प्रतिनिधिमंडल मिला है, और बड़ी अच्छी बात है। मैं तो यहाँ पर एक और उम्मीद लगाए हुए हूँ कि जो कच्चे कर्मचारी जिनको पाँच साल से कम समय हुआ है, एक दो दिन कम है, किसी को महीना कम है, इस कंडीशन को हटाकर सरकार कोई बिल्कुल कम समय की कंडीशन लगाए या जो कर्मचारी इस दायरे में नहीं आए उन सभी को ऑर्डिनेंस टू में शामिल किया जाए और जल्द से जल्द जो सरकार ने वादा किया था वो पूरा किया जाए। हाँ, हम ये कहते हैं कि सरकार ने जो वादा किया था वो पूरा कर रही है। जिन कच्चे कर्मचारियों को जॉब सिक्योरिटी एक्ट में शामिल किया जा रहा है उनको बधाइयाँ और सरकार को भी बधाई जो अब तेरह नवंबर को सरकार के माध्यम से बिल पेश हो रहा है और आपका जो कानून है वो बन जाएगा, आपकी नौकरी सुरक्षित हो जाएगी। ये बड़ी बात होती है साथियों, इसके लिए बड़ा दिल चाहिए और सरकार ने अपने वादे को पूरा किया है। और जो कह रहे थे कि ये केवल चुनावी मुद्दा है, इसको बाद में कोई नहीं पूछेगा, तो समय रहते आपका जो ऑर्डिनेंस है वो विधानसभा में पारित होने वाला है और सरकार से उम्मीद लगाए बैठे हैं सभी कर्मचारी। और उसी को देखते हुए जो डिपार्टमेंट ये कह रहे थे कि हम अभी से जो नियुक्ति पत्र वो जारी नहीं करेंगे, तो लगातार एक एक करके बहुत सारे डिपार्टमेंटों ने अपना ये काम शुरू कर दिया है। और यहाँ पर मुख्यमंत्री जी ने साफ साफ बताया कि सरकार अब ऑर्डिनेंस टू लेके आ रही है, क्योंकि उस समय आचार संहिता लग गई थी और पचास हज़ार से ज़्यादा की सैलरी के जो कर्मचारी हैं उनका जो ऑर्डिनेंस नहीं बन पाया था, लेकिन अब साफ कर दिया है कि जल्द ही इस ऑर्डिनेंस को सरकार लेके आएगी और अपने वादे को पूरा करेगी। यदि जिन कर्मचारियों को अभी इस ऑर्डिनेंस में शामिल नहीं किया गया तो वो कच्चे कर्मचारी इकट्ठे होकर अपने मुख्यमंत्री साहब से मिले। बड़ा दरिया दिल है मुख्यमंत्री जियों का, बड़ा सहयोग करते हैं, कच्चे कर्मचारियों की बात खास तौर पर सुनते हैं। आप मिलें और हम तो आशा करते हैं हमारी वीडियो जहाँ तक पहुँच रही है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो कर्मचारी पाँच साल की सुरक्षा में जिनका समय पूरा नहीं हुआ और सुरक्षित नहीं हुए हैं, उन कच्चे कर्मचारियों को भी इसमें किसी न किसी तरह से अमेंडमेंट करके शामिल किया जाए। तो धन्यवाद साथियों, लगातार जुड़े रहें। यदि आप चैनल से जुड़े रहेंगे तो एक एक करके आपको नई नई वीडियो मिलेगी और जैसे ही आपका बिल विधानसभा में आएगा तो लाइव आपको दिखाया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।